हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। तो आप यहाँ देख रहे हैं आज जो आप हमारी क्लास में आए हैं, ठीक है, हमारे इस चैनल पे आए हैं, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ जो CUET UG है उसका कट ऑफ क्या होने वाला है, कैसे आपके रिजल्ट्स पता चलेंगे, ठीक है। जैसे आप बहुत बहुत परेशान हो ना, कुछ लोग कुछ लोग सोच रहे हैं कि सर 800 मेरा 450 है, 550 है, 600 है, कैसे सिलेक्शन होना है, ठीक है। देखिए क्या है कि ये एग्जैक्ट तो कोई नहीं बता सकता कि कितना कट ऑफ जाना है। क्यों? क्योंकि अभी आपकी ये पहली आंसर की आई है, ठीक है, अभी उसके बाद आपकी दूसरी भी आंसर की आएगी, क्योंकि अभी जो आपको दिया गया है कि जो जो आपकी दिक्कतें हैं, किसी क्वेश्चन में डाउट्स हैं, तो आप उसमें पेमेंट करके आप बिल्कुल आगे के लिए फिर से देख सकते हैं क्वेश्चंस को। ये दो चीज़ें आपको बताई गई हैं। अब जब इस बेसिस पे फिर आपका दूसरा आंसर की आउट होगा, ठीक, दूसरा आंसर की आउट होने वाला है। दूसरा आंसर की जब आउट हो जाएगा उसके बाद आपका फाइनल एक स्कोर कार्ड आपको मिलेगा। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। आपको इसके बाद एक फाइनल एक स्कोर कार्ड मिलने वाला है। मतलब सर आंसर की आ चुकी, आपने ऑब्जेक्शन जो था वो डाला, पेमेंट किया, ऑब्जेक्शन डाला, ठीक है। तीसरा आपको क्या देखने को मिलेगा, ऑब्जेक्शन के बाद एक आपको फ्रेश आंसर की फिर से आनी है, ठीक है। फ्रेश आंसर की जिसे कह सकते हो फाइनल आंसर की। उस फाइनल आंसर की के बाद आपको क्या आना है सर, उसके बाद आपका एक स्कोर कार्ड आता है। स्कोर कार्ड पे लिखा रहता है आप कितने नंबर पाए हो, कितना परसेंटाइल है। तो बिल्कुल आपका जो सिलेक्शन होना है वो परसेंटाइल पे होना है, न कि आपके किस पे सर ये जो नंबर पा रहे हो आप, ठीक है। बिल्कुल धैर्य रखिए, अभी ग्रेस मार्क वाला भी सिस्टम चल रहा है, ठीक है। आपको जो क्वेश्चन में डाउट्स था, ठीक है, जो आयोग ने ही गलत दिया है, लेकिन आप लोग उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट अगर किए हैं, चाहे आपने ऑप्शन ए लगाया हो, बी लगाया हो, सी लगाया हो, डी लगाया, उससे मतलब नहीं है। अगर वो गलत था क्वेश्चन आयोग ने बनाया, आपने अटेम्प्ट कर लिया है, तो ही आपको ग्रेस मार्क मिलेंगे पर क्वेश्चन 5 नंबर, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपके लिए एक बहुत ही मतलब ज़बरदस्त खुशी आ गई होगी अंदर से, क्यों सर? तो बिल्कुल लगे रहिए, ठीक है। और ये कट ऑफ के चक्कर में भी दिमाग मत लगाओ, बिल्कुल मत लगाओ। जब आपका सेकंड आंसर की आएगी तब भी मत लगाना। जब स्कोर कार्ड आएगा तो परसेंटाइल के बेसिस पे आपको क्या होगा, आपकी जो है कॉलेज की फिर वो निकाला जाएगा लिस्ट, फिर आप जाके एडमिशन लेना, ठीक है। चलिए, तो जानकारी अच्छी लगी होगी, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसी तरह अपडेट आपको हम देते रहेंगे। Bye bye and thank you to all. कोई दिक्कत परेशानी तो कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा। Bye bye, thank you.